आज हम हेयर सीरम पर बात करने वाले हैं। क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें लगेंगे, किस तरह से हम इसको प्रिपेयर करेंगे घर पे ही, एकदम लो बजट में ही, और क्या क्या इस हेयर सीरम से बेनिफिट होने वाले हैं, मार्केट से में मिलने वाले हेयर सीरम से कहीं ज़्यादा बेस्ट होने वाला है ये हेयर सीरम, और आपके हेयर में किस तरह से एकदम ग्लो और शाइनी बनाने वाला है ये हेयर सीरम। इसके लिए हमें ले लेना है एलोवेरा। एलोवेरा आपके हेयर को ग्रोथ करने के साथ साथ आपके बालों में एक्स्ट्रा शाइन डालने का काम करता है। आप मार्केट से आने वाले एलोवेरा जेल का ही यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि हम इस हेयर सीरम को एक वीक तक स्टोर करके रखने वाले हैं। जो plant based aloe vera gel होता है उसको हम स्टोर करके नहीं रख पाएंगे, क्योंकि उसमें अगर हम उसको स्टोर करके रखते हैं तो उसमें वाटरी वाटरी सा ज़्यादा हो जाता है। इसलिए हम मार्केट में मिलने वाले एलोवेरा का यहाँ पर यूज़ करेंगे। उसके बाद इसके अंदर हम डालने वाले हैं रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमारे हेयर को एकदम सिल्की शाइनी बनाने के साथ साथ ये हमारे हेयर में एक अच्छा जो खुशबू है वो देगा। और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसके अंदर जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा होने वाला है विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई हमारे हेयर को नरिश करती है और सिल्की शाइनी बनाने के साथ साथ हेयर रिग्रो में बहुत हेल्पफुल होती है। और अब इन तीन चीज़ों को, ये जो पावरफुल चीज़ें हैं, इन तीन चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। आप इसको मिक्स करते जाओगे तो एकदम ये क्रीमी फॉर्म में आ जाएगा। और ये देख सकते हैं कि ये क्रीमी फॉर्म में अगर आ चुका है और इसको हमें लगभग पाँच से दस मिनट इसी तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये थोड़ा थिक हो गया है, इसके अंदर आप वाटर को ऐड करके किसी भी बोतल के, स्प्रे बोतल के अंदर या फिर किसी भी बोतल के अंदर स्टोर करके आप वन वीक तक अपने
फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और ये जो मार्केट में मिलने वाला जो सीरम होता है उससे कहीं ज़्यादा बेस्ट ये सीरम हमारा बन करके तैयार हो गया है। और अगर हम आपके बाल एकदम फ्रीजी हो गए हैं, ड्राई डैमेज हो गए हैं, तो आप ये होममेड जो सीरम होता है उसका ही यूज़ करें। मार्केट में मिलने वाला जो सीरम होता है उसका यूज़ हम करते तो हैं, लेकिन कुछ टाइम के बाद आपके हेयर एकदम ड्राई डैमेज होना शुरू हो जाते हैं और आपके बाल टूटना शुरू हो जाते हैं। उसको आप अवॉइड कीजिए और ये जो होम मेड जो हमारा सीरम है इसका ही यूज आप अपने हेयर पर करोगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ये आपके बालों को ख़राब ना करके आप उल्टा आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाएगा और हेयर को रीग्रो करेगा। मार्केट में मिलने वाला जो सीरम होता है उसका यूज हम सिर्फ अपनी हेयर लेंथ पर ही करते हैं, अपनी स्कैल्प पर नहीं करते हैं। अगर स्कैल्प पे करेंगे तो वो हमारी स्कैल्प को डैमेज कर देगा।
इस हेयर सीरम का यूज़ आप अपने स्कैल्प पे भी कर सकते हैं, कोई भी इसका नुकसान नहीं होने वाला है, उल्टा आपको इसका बेनिफिट ही मिलेगा। और आपके जो हेयर एंड्स हैं वो एकदम नरिश हो जाएँगे, आप स्प्लिट एंड्स नहीं आएँगे। इसका यूज़ अगर हम करेंगे सीरम का तो आपके जो एंड्स हैं वो नरिश हो जाएँगे और एकदम सिल्की शाइनी स्मूथ हो जाएँगे। और जो आपके दो मुँह बाहर निकलते हैं वो हेयर ड्राई होने की वजह से हमारे हेयर एंड ड्राई हो जाते हैं, उसकी वजह से होते हैं। और ये जो सीरम है ये हमारे हेयर एंड्स को नरिश करेगा। नरिश होने की वजह से हमारे स्प्लिट एंड्स नहीं आएँगे और आज जो हमें धूप से प्रोटेक्शन ये हेयर सीरम देगा। इस सीरम को हम अपने हथेली पर लगाकर अच्छे से रब करना है। ये थोड़ा हल्का गर्म हो जाएगा तो इसे अपने हेयर एंड पर यूज़ करना है। आपके फ्रीजी हेयर और आपके हेयर एकदम सिल्की शाइनी और स्मूथ हो जाएँगे।
एलिमिनेट हो जाएँगे।
जो आपके हेयर में ब्रेकेज की प्रॉब्लम है वो एकदम ख़त्म हो जाएगी। आप मार्केट से सीरम ना खरीद के आप अपने घर पे सीरम बनाएँ तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। इस सीरम को आप एज ए स्पा क्रीम भी यूज़ कर रहे हैं तो भी आपके लिए बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। हेयर वॉश के बाद आप अपने हेयर को टेंगल फ्री कर रहे हैं, डिटेंगल कर रहे हैं तो इस सीरम का अपने हेयर पर यूज़ कीजिए और उसके बाद अपने हेयर को डिटेंगल कीजिए। इससे आपके हेयर में ब्रेकेज के साथ साथ हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी और आपके हेयर नरिश रहेंगे। तो इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहें। अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं इसी तरह आपके साथ और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आती रहती हूँ।
अगर आपको मेरी
वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं इसी तरह से होम रेमेडी आपके लिए लेके आती रहूँगी और जो होम रेमेडी होती हैं ये आपको कोई नुकसान नहीं देती हैं, उल्टा आपको इसका बेनिफिट मिलता है। तो आप होम रेमेडी का यूज़ कीजिए, रहिए, अपनी लाइफ को एंजॉय कीजिए और अपनी लाइफ में पॉजिटिव रहिए।
स्ट्रेस फ्री।
पॉजिटिव थॉट के साथ कोई भी रेमेडी यूज़ कर रहे हैं, कुछ भी चीज़ें कर रहे हैं तो उसका बेनिफिट आपको बहुत जल्दी बहुत अच्छे से देखने को मिलता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे चैनल पर बने रहें।